कोरोना वाइरस कहां से आया ये पहेली पूरी दुनिया को उल्जाए हुए है ये कोई नेच्रल वाइरस है या किसी खदरनाक एक्सपेरिमेंट का नतीजा इन सवालों का जवाब वेग्यानिकों से लेकर तमाम सरकारें तलाश रही हैं अमेरिकी राष्टपती के जाच के आदेश के बाद एक और संसनी खेज खुलासा हुआ है दावा किया गया है कि कोरोना वाइरस को चीन के वेग्यानिकों ने वुहान लेब में ही तयार किया था वेग्यानिकों ने वाइरस पर एक यूनिक फिंगरप्रिंट मिलने का भी दावा किया है जिसके बाद एक बार फिर चीन सवालों के घेरे में हैं आईए आपको बताते हैं किसने की है ये रिसर्च और इसमें क्या दावे किये गए हैं एक प्रमुक ब्रिटिश अखवार ने इस ख़बर को प्रकाशित किया है ख़बर में बताया गया है कि कोरोना वाइरस को लेकर एक नई स्टडी सामने आई है जिसमें ये दावा किया गया है कि चीनी विग्यानिकों ने बुहान लेब में ही COVID-19 को तयार किया था जब संक्रमर फैल गया तो वाइरस के रिवर्स इंजिनिरिंग वर्जन से इसे छिपाने की कोशिश की गई जिससे दुनिया को लगे कि नैचरल तरीके से चमगादर से ये वाइरस आया है ये स्टडी बिटिश प्रोफेसर एंगर्स टर्लिस और नार्वे के विग्यानिक डॉक्टर बिगर सोरिंसें ने की है ब्रिटिश प्रोफेसर एंगर्स टर्लिस लंदन में सेंट जॉट यूनिवरस्टी में कैंसर विज्ञान के प्रोफेसर हैं जबकि नार्वे के विज्ञानिक डॉक्टर सोरं सें महामारी विशेश अग्ये हैं खवर के मुताविक दोनों विज्ञानिकों ने अपनी स्टडी में दावा किया है कि चीन ने वुहान लेब में जान बूज कर प्रयोक सजुड़े डाटा को नस्ट किया डाटा से छेड़ छाड़ की गई और उसे चुपाया गया विज्ञानिकों का दावा है कि प्रथम द्रष्टिया उनके पास एक साल से भी अधिक समय से चीन में कोरोना वाइरस के रेट्रो इंजिनिरिंग के सबूत हैं परंतु उनकी स्टडी को कई अकैडेमिक्स और प्रमुग जर्नल ने अंदेखा कर दिया ब्रिटेश अखवार ने अपनी ख़वर में ये भी दावा किया है कि दोनों विज्ञानिकों ने अपनी स्टडी के दौरान कोरोना वाइरस के सेंपल्स में एक यूनिक फिंगर प्रिंट को भी खोजा वेग्यानिकों के मुताबिक ऐसा लेब में वाइरस के साथ छेड़ छाड़ करने के बाद ही हो सकता है वेग्यानिकों का कहना है कि वे अपनी स्टडी की फाइंडिंग्स को जर्नल में प्रकाशित करना चाहते थे परन्तु तब कई बड़े साइंटिफिक जर्नल ने इसे खारिज कर दिया क्योंकि उस वक्त सबको लग रहा था कि कोरोना वाइरस नेचरली चमकादर या जानवरों से इनसान में आया है अब एक साल बाद फिर से एक बार वेग्यानिकों ने इस बात पर बहस शुरू कर दी है वेग्यानिकों का दावा इसलिए और एहम हो गया है क्योंकि अमेरिका वाइरस को लेकर जाच में जुटा है हाल ही में अमेरिकी राष्टपदी जो बाइडन ने अपनी खूफिया एजनसियों को 90 दिन के भीतर एक जाच रिपोर्ट पेश करने का निर्देश दिया है इसमें कोरोना की उत्पत्ती और लेब की थियोरी की जाच भी शामिल है इस बीच कई और देश भी डबलू एचो पर कोरोना वाइरस की उत्पत्ती को लेकर गहराई से जाच करने का दवाब बना रहे हैं इससे चीन की मुश्किलें बढ़ सकती है